काहे काहे रोते बेचारी को छोड़ रही हैं? ए चाची, सुन रहे हैं मेरा बात? मेरे इधर देखिए, बेटा शादी किया है कि नहीं किया है? बेटा शादी किया है कि नहीं किया है? वो भी काहे बताएंगे जो बेटा शादी किया है कि नहीं किया है, डर रहे हैं। आज लड़की का जिंदगी इनका बेटा बर्बाद कर दिया, लेकिन ये डर रहे हैं। दो दिन से घर में ये लोग नहीं थे, दो तीन दिन से बाहर भागे थे और बेटा अभी घर में ही था। कुंदन जो है अंजलि का प्रेमी, वो घर में ही था। अंजलि का जो पति है घर में था, लेकिन घर से भाग गया है। हम लोग पूरा ढूंढने का प्रयास किया, लेकिन लड़का वो कहीं नहीं दिखा। घर से तुरंत भाग गया है और लड़की का जिंदगी एकदम बर्बाद करके छोड़ दिया छोड़ दिया। पहले प्रेम के जाल में फंसाता है और उसके बाद लड़की का जिंदगी बर्बाद कर देता है। कि आपका आपके घर में नहीं है, कहाँ गया पति, कहाँ गया?
अभी घर ही में थे।
अभी घर में ही थे, तो भागकर कहाँ चला गया?
नहीं पता, छत पे थे, छत से अब कहाँ गए नहीं पता। हम भी ढूंढने गए, पूरा छत खाली था।
आपकी सास बोल रही है जो हम कुछ नहीं जानते हैं।
सब कुछ जानती है, वही अभी भगाई है।
आपकी सास भगाई है।
हम्म, वही भगाई है।
सास का तो ये भी कहना है जो आप शादी नहीं किए हैं।
झूठ बोल रही है, क्योंकि हर एक तीज में हम उनसे बात करते थे, हर एक कुछ करते थे, इतना सालों से तीज करती है, तो सब चीज़ में हम, मैं और उनका बेटा कुंदन दोनों बात करते थे, सारा सर झूठ बोल रही है।
सब कुछ झूठ बोल रही है, जिंदगी तो बर्बाद हो गया अंजलि आपका।
झूठ बोल रही है,
जिंदगी बर्बाद हुआ कि नहीं हुआ?
क्योंकि उन, उनको अभी भी चाहिए कहीं ना कहीं दस लाख वाली बहू और अपनी जात का।
हाँ? अपनी जात का।
हम्म।
तो जिस जिस टाइम उनका बेटा प्रेम किया था आपसे, मीठा मीठा बात कर रहा था, उस टाइम ये समझ नहीं आ रहा था जो अपने जात में ही शादी करना है।
जाल बिछाया था तो आदमी आदमी को तो देखना चाहिए ना जो उसका क्या वो है। इंसान का तो दिखा देता है जो हाँ उसका क्या किस उससे है, जात से है, उसका नाम पे ही दिखता है जो कौन सा जात से नहीं है। अंजलि चौधरी इस नाम का आईडी था मेरा, उसका मतलब क्या हुआ? जात तो पता चल गया, वो तो सब कुछ जानता था, क्यों किया? जब जात जानता था, जब पता था जो मैं शादीशुदा हूँ, तो क्यों मुझे
ये भी जानता था आप शादीशुदा।
सब जानते थे।
देखिए सारा कुछ वो लड़का जानता था कि अंजलि शादीशुदा है, इनका पति भी है, दो बच्चा भी है। दो बच्चा था ना?
दो क्या बोल रही है, तीन है, चार है, पाँच है, सब जो ऐसे जैसे सबको बताती वही अंदर जो है।
दो बच्चा है ना? कौन ऐसा बोल रहा है?
उसके बाद हाँ, उसके बाद बोलती है कि जो चार बार अबॉर्शन हुआ, जो तो हमारे बेटा के रहे कि के कर के कर रहे जो की जाने।
सास। अंजलि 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 एक मिनट, आप आप तो एक अपराधी माँ हुई ना?
हुई मैं
चार बच्चा को आप मार दी।
हुई मैं उसके लिए मैंने अपने आप को बहुत तकलीफ दिया, ऐसा नहीं नहीं दिया, क्योंकि मैं बच्चों से बहुत प्यार करती हूँ।
ये सब आप ही कट की हैं क्या? ये ये सब आप ही कट की हैं?
मैंने ही किया, क्योंकि जैसे जैसे वो दवाई खिलाते थे, दवाई पे सुधार नहीं होता तो महीना महीना भर ब्लीडिंग बंद नहीं होता था, मैं मरने की कगार पे आ जाती थी।
क्यों?
जब से इतना ही मेरा बुरा हाल है, मैं इतनी ऐसी नहीं थी।
तो आप खुद को दर्द देने के लिए हाथ काट लेती थी?
उनको मनाने के लिए जो कहीं ना कहीं वो बोले नहीं होने दो, जो गलती मैंने किया, या तो मतलब अगर उनको बच्चा नहीं चाहिए तो क्यों करते थे, क्यों मेरे साथ मतलब गलत हरकत करते थे? नहीं करते ना। एक तरह से मतलब अपनी हवस।
आप बात तो बिल्कुल सही है। उनका पति, अंजलि का पति जो है वो अपना हवस मिटाने के लिए इनके साथ फिजिकल होता था और जब ये गर्भ से रह जाती थी तो गर्भपात करवा देता था। एक दो नहीं चार बार ये गर्भपात करवाई है और आज ये रो रही हैं और उसको मनाने के लिए अपने हाथ को कितना देख लीजिए, हाथ दिखाइए जरा, हाथ को काटी हैं। हाँ, अपने आप को दर्द देती थी जो मेरा पति मान जाए, मेरा प्रेमी मान जाए, लेकिन वो मानता नहीं था। तो अगर आप फेसबुक से प्यार कीजिएगा तो यही अंजाम होगा, जैसे आज अंजलि रो रही है ना, सेम वही स्थिति आपका भी हो जाएगा। तो अगर कभी भी आपके मन में भी आए जो हम प्यार करते हैं वो भी फेसबुक से, सोशल मीडिया से, किसी लड़के से, कभी मत कीजिएगा, आपका जिंदगी बर्बाद होगा, नर्क बनाकर छोड़ देगा। है पति आया था, दो दिन पहले पति आया था और अभी भी इस घर में था, लेकिन पति भाग गया। हम लोगों को देखकर पति इसका, इनका पति भाग गया, घर छोड़कर भाग चुका है। क्योंकि अगर सवाल उनसे किया जाएगा तो उनके पास जवाब नहीं होगा। और भी लड़की के साथ अफेयर था, और भी लड़की के साथ वो रहता था। कितना लड़की के साथ?
मेरे आँख के सामने अभी तक तो दस बारह आए।
दस बारह लड़की आ चुकी है इनके आंख के सामने, इसलिए उस लड़के के पास कोई जवाब ही नहीं है। अपने हवस को मिटाने के लिए लड़की का यूज करता था, बस यही चीज है, वो धंधा करता था, इसके अलावा कुछ भी नहीं। तो बस निवेदन आप लोगों से, हर लड़की से इतना ही करूंगी जो कभी भी फेसबुक वाले प्यार के चक्कर में नहीं पड़िएगा, नहीं तो आपका जिंदगी बर्बाद हो जाएगा। बाकी आज के लिए इतना ही, मैं फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।